Hello and welcome to Sgr Education. हम बात करने वाले हैं 10 MCQs के बारे में इस वीडियो में, जो कि ancient education topic के ऊपर हैं। तो एग्ज़ाम में जो प्रश्न पूछे जाते हैं ancient education के, उनमें से हमने 10 सवाल उठाए हैं और हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले हैं उन क्वेश्चंस को। 1 अप्रैल से शुरू हो रहे हैं unacademy के कंप्लीट प्लस कोर्स, जिसमें कि आप लोग एनरोल कर लीजिए जितना हो सके जल्दी, ताकि आप लोग अपनी तैयारी को मई एंड तक कंप्लीट कोर्सेज को पूरा कर सकें। एंड उसके साथ-साथ आपकी जो जून में रिवीजन है, जिसके लिए हमें सिर्फ 15 दिन मिलने वाले हैं, तो आपकी रिवीजन भी टाइमली हो सके। तो अगर आप unacademy के Subscription को अभी लेते हैं आज और कल के दिन में, तो आप लोगों को 25% आपकी फ़ीस कम हो जाएगी SGRYT code को यूज़ करके। और साथ ही साथ आप लोग दिसंबर के लिए अगर Subscription ले रहे हैं और अगर आप जून के लिए Subscription ले रहे हैं, तो आप अटेम्प्ट के हिसाब से भी अपना Subscription ले सकते हैं 3 या 9 महीने का। और अगर आप 12 महीने का Subscription, मतलब कि जून 2024 के लिए Subscription लेते हैं, तो आपको 3 महीने एक्स्ट्रा मिलेंगे, जो कि unacademy का ये ऑफर कल ख़त्म हो जाएगा। तो इसे बेनिफिट जो है वो इसका ज़रूर लीजिए जल्द से जल्द। क्वेश्चन करेंगे हम लोग 10। आप लोग पॉज करके आंसर दे सकते हैं और मैं आपको साथ ही साथ आंसर देता चलूँगा और क्वेश्चंस को जितना हो सकता है थोड़ी बहुत एक्सप्लेनेशन के साथ समझाता भी चलूँगा। तो पहला सवाल है कि which of the following modes of admission was prevalent in Nalanda University in ancient times? Entrance examination, interview, good academic credentials, peer discussion. तो देखिए आप लोग पॉज करके अपना आंसर दे सकते हो और उसके बाद कमेंट में स्कोर लिख सकते हो कि भाई 10 में से आपने कितने करेक्ट किए, या आंसर नहीं भी लिख रहे हो तो सोच सकते हो अपना आंसर और 10 में से स्कोर ज़रूर बताना आप कमेंट सेक्शन के अंदर। ये 3 वीडियोज़ आएंगे जिसमें कि हम लोग टॉपिक्स को एड्रेस कर रहे हैं, ancient education के ऊपर आएगा, फिर उसके बाद जो है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी पे मैंने बनाया है और फैलेसी और hetvabhasha पे बनाया है। तो इसका सही आंसर है एंट्रेंस एग्जामिनेशन, क्योंकि हम सबको पता है कि नालंदा यूनिवर्सिटी जो कि एक बुद्धिस्ट मॉनेस्ट्री थी, लोकेटेड थी नालंदा बिहार में, ओल्डेस्ट लर्निंग इंस्टीट्यूशन इसे कहा जाता है, और six century, fifth and six century में गुप्ता एम्पायर के अंडर में जो है वो ये बनी थी। और साथ ही साथ गौतम बुद्ध ने यहाँ पे कई सरमन्स दिए हैं, इस बात को माना जाता है। और तिब्बतियन हिस्टोरियन जो तारनाथ थे वो इसे माइन ऑफ लर्निंग कहा करते थे। याद रखिएगा, माइन ऑफ लर्निंग वर्ड जो है ये तारनाथ से मिला था, जो कि तिब्बतियन हिस्टोरियन हुआ करते थे। अगला सवाल कि जो पर्पस है गुरुकुल सिस्टम ऑफ एजुकेशन का, इक्वालिटी एंड एक्सेलेंस को प्रमोट करना या फिर मिनिमाइज करना स्ट्रेस इन लर्निंग, एम्पावर करना फॉर फ्यूचर लर्निंग या एनकरेज करना सेल्फ हेल्प। तो देखिए इक्वालिटी और एक्सेलेंस ये ही जो है ऑब्जेक्टिव हुआ करता था, पर्पस हुआ करता था गुरुकुल सिस्टम का, क्योंकि वैदिक पीरियड के दौरान गुरुकुल जो है वो घर हुआ करता था टीचर का, जहाँ पे कि बाकी सारे बच्चे जो है वो उनके साथ आके उनके जो है गुरु के ही घर में पढ़ा करते थे, जो गुरु का हाउस होता था। तो साथ ही साथ यहाँ पे एक चीज़ और नोट करने वाली है इस क्वेश्चन में कि क्वेश्चन कभी-कभी आ सकता है पेपर में कि गुरु जो है वो हर चीज़ बच्चों को सिखाया करते थे और संस्कृत के जो है माध्यम से ये चीज़ें सिखाई जाती थी। मेन मोटिव जो है वो होलिस्टिक एजुकेशन पे था और एजुकेशन में फोकस इस बात पे रहता था कि एक्सेलेंस कैसे लाया जाए, और फोकस इस बात पे था कि भाई मेडिटेशन से, योगा से, इन स्टैंडर्ड से जो है वो गुरु ट्रेन किया करते थे अपने स्टूडेंट्स को। और गुरुकुल सिस्टम जो है वो इकलौता ऐसा एजुकेशन सिस्टम था उस समय पे जहाँ पे इन डेप्थ नॉलेज दी जाती थी। फिर उसके बाद तीसरा सवाल है कि यूनिवर्सिटीज़ जो सेंटर्ड है विहाराज में during the ancient Indian period वो कहाँ सिचुएटेड थी? नवाद्वीप, नालंदा, वल्लभी, जगदला और कांची। तो अगर आप यहाँ पे ना बहुत ईजीली आइडेंटिफाई कर सकते हो कि जो नवाद्वीप और कांची है ये टेम्पल्स से संबंधित हैं और टेम्पल्स वैदिक पीरियड में जो हिंदुइज्म से रिलेटेड हैं, और नालंदा, वल्लभी और जग, जो है जगदला विहाराज से रिलेटेड है, क्योंकि विहाराज जो है वो बुद्धिज़्म में यूनिवर्सिटीज़ को कहा जाता है। तो यहाँ पे बहुत ही सिंपल जो है वो इसका आंसर हो गया B C D second option. और एक चीज़ और यहाँ पे ध्यान रखनी है कि विहाराज जिन्हें मोनेस्ट्रीज कहा जाता है और महाविहाराज जैसे नालंदा जो महाविद्यालय हैं उनको ये नाम दिया जाता था। अगले सवाल पे चलते हैं। हमारे चौथे सवाल पे पूछा गया है कि भाई नालंदा जो है वो एंशिएंट जो है सेंटर था लर्निंग का किस रिलीजन के लिए? तो हम सब जानते हैं ये काफ़ी ईजी क्वेश्चन है, बुद्धिज़्म के लिए सेंटर हुआ करता था। बस मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगा कि नालंदा अनइंटरप्टेड लगभग 800 वर्षों तक चली, ठीक है। और ये भी ध्यान रखने वाली बात है कि किस तरीके से उस टाइम पे जो हिस्टोरिकल डेवलपमेंट्स हुई और, और उसमें फिर बुद्धिज़्म जो है एक रिलीजन के तौर पे जिस तरीके से पनपता है, तो ये सबसे मेजर महावीरा कहा जाती है बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री का। और मैं आपको एक चीज़ और आगे आने वाले प्रश्न में बताऊंगा कि जब नालंदा तक्षशिला के कोर्सेज की या उसकी पढ़ाई की जो वैल्यू गिरने लगी तो एक और यूनिवर्सिटी आती है जो पाला किंग ने बनवाई थी। तो which one of the following ancient universities provided for the teaching of special subject, ये क्वेश्चन बहुत बार आ रखा है कि वज्रयान बुद्धिज़्म जो है वो कहाँ पढ़ाया जाता था, तो इसका सही उत्तर होगा जगदला यूनिवर्सिटी। आपने ये क्वेश्चन जो है वो 2020 में सबसे पहले देखा होगा। तो यहाँ पे ना आपको एक बात याद रखनी है कि जो किंग रामपाला थे, तो रामपाला जो है उन्होंने ये यूनिवर्सिटी बनाई थी और उन्हें ही इसका फाउंडर कहा जाता है। पाला किंग्स के द्वारा ये सबसे बड़ा जो है कंस्ट्रक्शन कहा जाता है। और जो किंग रामपाला थे उनका जीवन काल था 1077 से 1129 तक का। और ये कहा जाता है कि तांत्रिक बुद्धिज़्म में ये सेंटर माना जाता था तांत्रिक बुद्धिज़्म का। और ये जो है शुरुआत हुई थी यहाँ पे साक्य, साक्या श्रीभद्रा, तो साक्या श्रीभद्रा जो थे वो एक ऐसे बुद्धिस्ट टीचर थे जिन्होंने नालंदा, विक्रमशिला, उदांतापुरी जो है जब उन्हें जो है कहीं ना कहीं मुस्लिम इन्वेजन से उनको नष्ट होते देखा तो वो एंटर किए जगदला जो है वो अपनी स्टडीज़ के लिए। लेकिन उसके बाद लगभग 1027 आते आते मुस्लिम इन्वेडर्स ने जो है वो जगदला को भी उस टाइम पे जो है बर्बाद कर ही दिया था और इन्वेड कर ही दिया था, डिस्ट्रॉय कर दिया था। लेकिन इनके एक जो है वो चेले हुआ करते थे दानाशीला। दानाशीला ने इनकी किताबों को जो है ट्रांसलेट किया और फिर तांत्रिक बुद्धिज़्म का प्रोपगेशन तिब्बत में बहुत ज़बरदस्त किया। तो याद रखिएगा शाक्य श्री भद्रा जो है वो उनका नाम था। ये चले गए थे यहाँ पे जब उन्होंने नालंदा, तक्षशिला वगैरह को बर्बाद होते देखा। सात साल उन्होंने बिताए थे यहाँ। University of Nalanda, Takshashila and Vikramshila of ancient India are now all located in the Indian territory. The entrance test of its own kind was prevalent in the ancient seat of learning of India. तो देखिए यहाँ पे जो पहली स्टेटमेंट है अगर आपने समझ लिया होगा तो ये गलत है, क्योंकि जहाँ तक भारत की एक लंबी हिस्ट्री रही है और तक्षशिला जो नाम आता है, तक्षशिला और तक्षशिला ये रावलपिंडी में है और नालंदा विक्रमशिला जो है वो हमारे यहाँ थी। तो ये इंडियन टेरिटरीज़ में जो है वो अब नहीं है। और साथ ही साथ इसमें जो 2700 साल पहले की तक्षशिला यूनिवर्सिटी मानी जाती है जिसमें कि 10,500 से ज़्यादा स्टूडेंट्स रहा करते थे, और अब की जो रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट है पंजाब पाकिस्तान, अ, उस हिस्से में जो है बिफोर 1947 ये पंजाब पाकिस्तान इंडिया था, और फिर रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट में जो प्रेजेंटली रावलपिंडी कहलाता है वहाँ पे ये है। तो ये पहली तो आपकी इनकरेक्ट हो गई स्टेटमेंट। एंट्रेंस टेस्ट अपनी ही तरह का यहाँ पे दिया जाता था, ये बात बिल्कुल सही है कि ये बात आपको ओशो के भी बहुत सारे लेक्चर्स में सुनने को मिलेगी कि एक ज़माना हुआ करता था जहाँ पे जो गेट पे होते हैं ना द्वारपाल, तो उस टाइम उस टाइम वो भी बहुत नॉलेजेबल लोग हुआ करते थे। तो लोग महीनों तक जो है वो पढ़े रहते थे शिष्य, यहाँ पे कहते हैं कि द्वारपालों के द्वार में, तब जाके इतनी परीक्षाओं के बाद इन यूनिवर्सिटीज़ में यह जो है वो यहाँ पे एंट्रेंस मिला करते थे, और यही एंट्रेंस हुआ करता था उनका, और तभी उनको एडमिशन मिला करते थे। तो which of the following ancient educational institution was situated in as the bank of the river Ganga? ये आपने बहुत बार सुना होगा इस यूनिवर्सिटी के बारे में। बहुत जो है यहाँ पे सही उत्तर होगा विक्रमशिला यूनिवर्सिटी। तो विक्रमशिला यूनिवर्सिटी जो है ये भी पाला एम्पायर के दौरान ही बनी थी और इसको बनाने वाले थे धर्मपाल, किंग धर्मपाल। और ये सात सौ तिरासी से 820 इनका जीवन काल रहा है। और उस टाइम पे ये कहा गया था कि ये यूनिवर्सिटी जो है जब नालंदा यूनिवर्सिटी में स्कॉलरशिप की डिक्लाइन हो रही थी तो ये जो है वो बनाई गई टॉप ऑफ द हिल्स में along with the bank of river Ganga, और इसे भी तांत्रिज्म के लिए जाना गया। इसने कहीं ना कहीं नालंदा को कंपटीशन दिया क्योंकि यहाँ भी सौ टीचर हुआ करते थे, हज़ारों स्टूडेंट्स हुआ करते थे। और यहाँ पे जो एक और ऑप्शन है उसके साथ उलझिएगा मत, जो कि थ्री एडजॉइनिंग हिल्स पे बनी हुई यूनिवर्सिटी है, जिसमें कि पुष्पगिरी यूनिवर्सिटी से बड़ी खूबसूरत यूनिवर्सिटी भी कहा जाता है, जो कालिंगा किंगडम के दौरान एंशिएंट, जो आज का मॉडर्न डे उड़ीसा है ना, कालिंगा किंगडम के दौरान ये स्टैब्लिश हुई थी। तो ये जो है स्प्रेड ओवर थी, जैसे कटक और जयपुर की डिस्ट्रिक्ट तक जो है वो ये स्प्रेड थी और ये ललितगिरी, रत्नागिरी और उदयगिरी जो थ्री एडजॉइनिंग हिल्स हैं, इसके इस पूरे जो है थ्री एडजॉइनिंग हिल्स में इसका जो कैंपस है वो फैला हुआ था और ये सबसे प्रोमिनेंट सेंटर कहलाती थी। कई लोग जो रिवर गंगा वाले बैंक वाले क्वेश्चन से इसको मिला लेते हैं तो वो मत करिएगा। अगला सवाल, <clears throat> Gurukul system of education in India जो है वो फ्लरिश होता है कब? तो वैदिक उपनिषद पीरियड में, मौर्यन पीरियड में, कुशना पीरियड में या गुप्ता पीरियड में? तो देखिए ये सवाल बड़ा सीधा है, आई थिंक उत्तर भी आप सभी लोगों को पता है कि वैदिक और उपनिषद पीरियड ही इसका सही जवाब होगा। तो देखिए दो ही पीरियड रहे मेन, तो एक वैदिक पीरियड रहा और उसके बाद एक बुद्धिस्ट पीरियड भी रहा। तो जो गुरुकुल सिस्टम ऑफ एजुकेशन था वो वैदिक पीरियड की और उपनिषद की पहचान थी, क्योंकि गुरुकुल सिस्टम ऑफ एजुकेशन जो है वो वैदिक पीरियड के दौरान ओरिजिनेट होता है और फिर जो है वो स्टूडेंट को गुरु किस तरीके से एक्सेप्ट करते हैं, उनके जो है घर पे ही आके वो रहता है, उनके गृह कार्यों में मदद करता है। एजुकेशन मठ में भी हुआ करती थी, तो बुद्धिस्ट एजुकेशन जो है वो मठ में हुआ करती थी उपनिषद पीरियड के दौरान। और जो एंट्री थी हायर एजुकेशन में वो बड़ी सेलेक्टिव और बड़ी कंपेटिटिव किस्म की हुआ करती थी। तो वहाँ पे एक टर्म थी ना कि भाई उपाजस्या जो है वो रिस्पॉन्सिबल होंगे, माने गुरु ही रिस्पॉन्सिबल होंगे प्रॉपर एजुकेशन के लिए और अपने डिसिपल की। नौवें क्वेश्चन पे चलते हैं कि in Indian education system learners को ट्रेनिंग दी जाती थी in following occupations in the field of architecture, animal husbandry, agriculture, administration और डेयरी फार्मिंग। तो यहाँ पे एक बड़ा सिंपल सा जवाब है कि ancient education में एडमिनिस्ट्रेशन की ट्रेनिंग नहीं थी, उसके अलावा बाकी सब कुछ था। तो ए बी सी थर्ड जो है वो आपका सही उत्तर रहेगा। तो ancient education सिस्टम में इंस्टीट्यूशनल और इनफॉर्मल दोनों ही तरह के सिस्टम चला करते थे और घरों में, टेम्पल्स में, पाठशाला में, टॉल्स में, चतुष्पदीज में, गुरुकुल में नेटिव एजुकेशन जो है वो दी जाती थी। और यहाँ गुरुकुल एजुकेशन सिस्टम के अंदर जो है मॉरल प्रिंसिपल्स पे, स्किल्स पे, एकेडमिक्स पे, इन सब पे शिक्षा दी जाती थी। लास्ट सवाल इस वीडियो का, इसे ज़रूर शेयर करिएगा। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि जो भी आप पढ़ने वाले लोगों को जानते हैं वहाँ तक चीज़ों को पहुँचाइए, क्योंकि आप लोगों को पता है हम लोग ऐसे वीडियो नहीं बनाते हैं जिसमें कि हर दूसरे दिन कोई ना कोई नई चीज़ हो गई है, कुछ हंगामा हो गया है, कोई ऐसा आ गया है, कट ऑफ आ गई, ये सब चीज़ों में हम बिलीव ना करके हम पढ़ाई के वीडियो बना रहे हैं। और मैं जानता हूँ इन्हें कम लोग देखते हैं, लेकिन कम से कम ये ज़रूरत की चीज़ें तो है, कोई एक सही दिशा में कदम उठाने लायक चीज़ तो है। तो इसे ज़्यादा लोगों तक पहुँचाया करिए। वीडियो को लाइक अगर आप करेंगे तो ये ज़्यादा लोगों तक पहुँचेगी और शेयर करेंगे तो। तो देखिए इनमें से कौन सी स्टेजेस जो है वो श्रुति से संबंधित है। सर्वना जो है वो श्रुति से संबंधित होता है। तीन स्टेजेस होती हैं बेसिकली, तीन तरीके से जो है चीज़ें सिखाई जाती थी एंशिएंट टाइम में, श्रवणा, मनना और निध्यासना। श्रवणा सुनने से रिलेटेड है, श्रुति is by listening, जहाँ नॉलेज जो है वो सुन के लेते थे बच्चे, और मनना जो है वो क्रिटिकल थिंकिंग था कि लर्नर्स जो है वो चीज़ों के बारे में सोचें, अपने इन्फ्रेंसेस बनाएं, असिमिलेशंस बनाएं। और निध्यासना कंटेम्पलेटेड जो है कंटेम्पलेशन की बात करती है, तो उसका मतलब कि जो आपने सीखा है उसे कॉम्प्रिहेंड करके अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करें, जिसे हम जो है एक्टिवली एप्लीकेशन भी कहते हैं। तो होपफुली आपको पसंद आएंगे और दस क्वेश्चन। अगली वीडियो में आपको nep नेशनल एजुकेशन पॉलिसी पे क्वेश्चन मिलेंगे और फिर hetvabhasha और फैलेसी पे 10 क्वेश्चन मिलेंगे। तो ये भी आप लोगों को आज ही मिलने वाली है वीडियो 31 तारीख को ही, तीनों की तीनों। तो शुक्रिया, अपना ख्याल रखिए।